भारत और वेस्टइंडीज के बीच में कल से वनडे सीरीज की शुरुआत हो रही है, जहां पर पहला वनडे कल यानी कि इक्कीस अक्टूबर को गुवाहाटी में खेला जाना है। बता दें आपको कि पहले वनडे से ठीक पहले कयास लगाए जा रहे थे कि टीम इंडिया में चौदह में से वो कौन से ग्यारह खिलाड़ी होंगे जो वेस्टइंडीज के खिलाफ खेलेंगे, क्योंकि इस सीरीज को भारत की विश्व कप की तैयारी से भी जोड़ा जा रहा है। ऐसे में टीम इंडिया ने अब अपने ग्यारह खिलाड़ियों का ऐलान कर दिया है जो पहले वनडे में खेलते हुए नजर आएंगे। साथ ही टीम इंडिया ने अपने बारहवें खिलाड़ी का भी नाम का ऐलान कर दिया है। बहरहाल आपको हम टीम के बारे में बता देते हैं। इस पूरे मैच में जो खिलाड़ी डेब्यू करने वाला है वो है rishabh pant. जी हां, rishabh pant भारत के लिए टी ट्वेंटी खेल चुके हैं, टेस्ट मैच खेल चुके हैं, लेकिन अब rishabh pant भारत के लिए डेब्यू करने के लिए तैयार हैं। बीस साल का ये बल्लेबाज एक बार फिर अपने चौके छक्कों की बरसात करने वाला है। चलिए अब आपको टीम बता देते हैं। जी हां, कप्तान virat kohli इस टीम को लीड करते हुए नजर आएंगे। shikhar dhawan, rohit sharma, ambati rayudu, rishabh pant, महेंद्र सिंह धोनी, रविंद्र जडेजा, kuldeep yadav, युजवेंद्र चहल, umesh yadav, mohammed shami. जी हां, ये ग्यारह खिलाड़ी खेलेंगे और बारहवें खिलाड़ी के तौर पर सैयद खलील अहमद को रखा गया है। चलिए बैटिंग ऑर्डर के बारे में बात कर लेते हैं। भारत का बैटिंग ऑर्डर काफी अलग नजर आने वाला है। पिछले कुछ महीनों में भारत का मिडिल ऑर्डर सबसे ज्यादा चिंता का सबब बना हुआ था, जहां पर अब यह चिंता दूर करने की कोशिश की है कप्तान विराट ने। shikhar dhawan और rohit sharma ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। तीन नंबर पर खुद कप्तान virat kohli, चार नंबर पर ambati rayudu को मौका दिया जा सकता है क्योंकि उन्होंने एशिया कप में अच्छा किया। पांच नंबर पर rishabh pant, छह नंबर पर महेंद्र सिंह धोनी, सात नंबर पर रविंद्र जडेजा, आठ नंबर पर kuldeep yadav आएंगे, नौ नंबर पर युजवेंद्र चहल, दसवें नंबर पर umesh yadav और ग्यारहवें नंबर पर mohammed shami. बता दें आपको कि mohammed shami भी भारत के लिए एक साल बाद वनडे क्रिकेट खेलते हुए नजर आएंगे। अब देखना दिलचस्प होगा कि भारतीय टीम यहां से किस तरह से प्रदर्शन कर पाती है। नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स डेस्क से अभिलाष पांडे की रिपोर्ट।